Of development and its relationship with learning. तो सबसे पहले जानते हैं कि development है क्या। अब अगले टॉपिक की बात करते हैं जो आपके सिलेबस में दिया हुआ है, वो है प्रिंसिपल्स ऑफ द development. सबसे पहला है प्रिंसिपल ऑफ कॉन्टिन्यूटी या चेंज। अब आपके सिलेबस में जो तीसरा टॉपिक दिया गया है वो है influence of heredity and environment. तो सबसे पहले जानते हैं कि हेरिडिटी क्या है। अब cdp में अगला जो आपका टॉपिक दिया गया है वो है socialisation process.
Hello friends, welcome to my YouTube channel Journey Of Hardwork. तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। ये ctet के लिए हमारी फर्स्ट marathon रहने वाली है और जैसा कि आपने थंबनेल पर देखा होगा माई ctet मार्क्स, तो मेरे 118 नंबर रहे हैं। अब क्या पढ़ना है आपको ctet के लिए, कहाँ से पढ़ना है और कितना पढ़ना है, तो आपको बस Point to point पढ़ना है। ctet के लिए आपको बहुत ज़्यादा वास्ट पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कुछ भी, Point to point आप पढ़ेंगे। और आपकी Strategy ये रहनी चाहिए कि सबसे पहले आप सिलेबस कंप्लीट करेंगे अपना हर सब्जेक्ट का। अब कितना पढ़ेंगे, तो मैं आपको 5 marathon प्रोवाइड करूँगी, आपको बस उन्हीं 5 marathon को देखना है और आपकी cdp कंप्लीट हो जाएगी ctet के लिए। इससे बाहर आपको कुछ नहीं देखने को मिलेगा। तो आज फर्स्ट marathon को स्टार्ट कर लेते हैं जिसमें आपके 4 टॉपिक्स कवर किए जाएंगे। सबसे पहला टॉपिक है concept of development and its relationship with learning. तो सबसे पहले जानते हैं कि development है क्या। तो development एक ऐसी यूनिवर्सल प्रक्रिया है जो आप कहीं पर भी चले जाओ आपका development होगा ही होगा। अब development भी कई तरह का होता है, इसका कोई एक आयाम नहीं होता, बहुत सारे इसके आयाम होते हैं। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले की बात कर लेते हैं जो कि है सबसे चर्चा में रहने वाला फिजिकल। इसमें आपके सारे शरीर रिलेटेड फैक्टर्स आते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपकी हाइट, आपका आकार, आपके बालों का रंग क्या है, आपकी आँखों का रंग क्या है, तो ये सब क्या ही शारीरिक हैं, इन्हें आप देख सकते हैं और इनका मापन भी किया जा सकता है। दूसरा जो फैक्टर है वो है सोशल, और तीसरा है लैंग्वेज, चौथा है मोरल। मोरल की आप सही गलत के बीच कितना अंतर कर पाते हैं, कैसे आप डिसीजन लेते हैं किसी भी नैतिक दुविधा के बीच में। एक है इमोशनल, जिसमें आपके सारे इमोशंस आते हैं, संवेग आते हैं, आपका क्रोध, आपका डर, आपकी खुशी, आपका दुख, ये सब क्या है, इमोशंस में आ जाते हैं। इससे अगला है कोग्निटिव, संज्ञानात्मक, आपके दिमाग से रिलेटेड, आपके मेंटल जो भी पर्सपेक्टिव हैं वो सब इसमें आ जाते हैं। आपके सोचने का तरीका क्या है, आपकी विचार प्रक्रिया क्या है, वो सब किस में आएगा, कोग्निटिव में आएगा।
अब उसके बाद है मैचुरेशन। मैचुरेशन क्या है? किसी भी काम को करने के लिए एक सीमा होती है जिस तक आपको तैयार होना होता है, वो होती है मैचुरेशन कि हाँ अब इस स्टेज पे आकर आकर आप ये वाला काम कर पाएंगे। तो मैचुरेशन और development इनके बीच में क्या रिलेशनशिप है? तो ये दोनों ही चीज़ें हमेशा साथ साथ चलती हैं। आप खुद सोचो आपका development कब होगा? तब होगा जब आप उस चीज़ के लिए मैच्योर होंगे। अब बच्चा पैदा होते ही तो साइकिल चलाने नहीं लग जाता, ना ही वो दौड़ने लग जाता, उसके लिए पहले वो मैच्योर होता है, धीरे धीरे उसका development होता है, then धीरे धीरे वो सारी चीज़ें करता जाता है। अब मैचुरेशन में आपको क्या चीज़ याद रखनी है, इससे क्वेश्चन भी बनता है। मैचुरेशन से रिलेटेड आपको एक वर्ड याद रखना है, वो है हेरिडिटी, अनुवांशिकता। मैचुरेशन किससे रिलेटेड है? अनुवांशिकता से रिलेटेड है। अब वृद्धि और परिपक्वता, ग्रोथ और मैचुरेशन, इसके जितने भी आयाम हैं वो सब विकास में ही आ जाते हैं। और ये किसकी टर्म है? ये एक समावेशी विकास की टर्म है। अब अंतर क्या है, ग्रोथ क्या है, development क्या है, कैसे ये एक दूसरे से अलग हैं? तो ग्रोथ होती है क्वांटिटेटिव, क्वांटिटी में। फॉर एग्जांपल आपकी हाइट बढ़ रही है तो आप उसको माप सकते हैं कि आपकी इतनी इंच हाइट बढ़ गई, आपके इतने किलो वज़न आपका बढ़ गया या इतने किलो आपका वज़न घट गया। तो यहाँ पर कौन से चेंजेस होंगे? यहाँ पर क्वांटिटेटिव चेंजेस होंगे। जबकि जो development है वहाँ पर क्वांटिटेटिव चेंजेस तो होंगे ही, लेकिन साथ साथ वहाँ पर क्वालिटेटिव चेंजेस भी होंगे। क्वालिटेटिव चेंजेस फॉर एग्जांपल यहाँ पर सोशल, इमोशनल बहुत सारे फैक्टर्स आ जाते हैं। मान लो आपने किसी की हेल्प ही की है तो क्या आप उसको माप सकते हैं कि आपने कितने किलो हेल्प कर दी किसी की, एक किलो कर दी, दो किलो कर दी? नहीं माप सकते ना। तो जो development है उसको आप नहीं माप सकते हैं, उसको आप केवल ऑब्जर्व कर सकते हैं, अवलोकन कर सकते हैं। जबकि जो ग्रोथ है उसको आप माप सकते हैं कि आपकी इतने इंच हाइट बढ़ी, इतने किलो आपका वज़न बढ़ गया। तो कुल मिलाकर जो ग्रोथ है वो हाइट, वेट और बाकी के जो आपके शारीरिक फैक्टर्स हैं केवल उन्हीं तक सीमित है। जबकि जो development है उसमें आपके ओवरऑल सारे चेंजेस आ जाते हैं, फिर चाहे वो कोग्निटिव हो, इमोशनल हो, मोरल हो या बाकी के सारे। इसमें केवल शारीरिक परिवर्तन आएंगे जिस जबकि इसमें बाकी सारे भी आयाम शामिल होते हैं, क्योंकि जो ग्रोथ है वो एकल आयामी है, जबकि जो development है उसके कई सारे आयाम होते हैं जिनका हमने अभी पीछे जिक्र किया। अब उसके बाद जान लेते हैं कि अधिगम के साथ विकास का क्या संबंध है, लर्निंग के साथ development का क्या रिलेशन है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए कि लर्निंग क्या है। क्या है लर्निंग? लर्निंग कुछ नहीं है, बस आपके व्यवहार में चेंज है, मॉडिफिकेशन इन योर बिहेवियर।
इसको एक छोटे से एग्जाम्पल के साथ अगर हम समझे तो एक बच्चा है, आप उसको बार बार बोल रहे हो कि बेटा मोमबत्ती के पास नहीं जाना, आपका हाथ जल जाएगा। क्या लगता है, क्या करेगा वो? जाहिर सी बात है वो नहीं मानेगा, वो एक बार ज़रूर जाएगा, जिस चीज़ के लिए आप उसे मना करें वो ज़रूर करेगा उस चीज़ को। लेकिन जब एक बार उसको गर्म लग जाएगा ना, तो अगली बार से वो उस मोमबत्ती के पास नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि अब उसकी लर्निंग हो गई है कि हाँ, अगर मैं मोमबत्ती के पास अपना हाथ लेकर गया तो मेरा हाथ जल सकता है। तो यहाँ पर आपके अनुभव मायने रखते हैं। अब development के लिए interaction of maturation and learning दोनों ही ज़रूरी हैं। मैचुरेशन development के लिए एक लिमिट सेट कर देती है और जो मैचुरेशन है, लर्निंग है, वो किसी भी व्यक्ति के विकास में कैसे काम करते हैं, साथ साथ काम करते हैं। और पियाजे ने इसके अपोजिट में कहा है कि सबसे पहले क्या आता है, विच, विचार आता है और फिर लर्निंग। सबसे पहले क्या होता है, आपका विकास होता है। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी बनता है, आपको स्टेटमेंट्स दे दी जाती हैं। तो इसके लिए एक ट्रिक है। पियाजे ने क्या बोला, पहले विचार, पियाजे में पी और विचार में वी, तो इस ट्रिक से आप इसको याद रख सकते हैं। उसके बाद अब हम बात कर लेते हैं स्टेजेस ऑफ development की। development की जो सबसे पहली स्टेज है वो है आपकी प्रीनेटल। कौन सी? प्रीनेटल, जो कि गर्भाधान से नौ महीने तक की अवस्था होती है। और इसके अंदर भी अब तीन सब स्टेजेस आ जाती है, जिसे आप किससे याद रखेंगे, जी ई एफ से। जी से जर्मिनल, ई से एम्ब्रायोनिक और एफ से फीटस। अब अगली जो स्टेज है वो है इन्फेंसी, जन्म से लेकर दो वर्ष तक की ये अवस्था है। अब ये जो अवस्था है इसमें बच्चा अपना ज़्यादातर समय सोने में बिता देता है, रोने में बिता देता है। अगली जो स्टेज है वो है अर्ली चाइल्डहुड, दो से छः वर्ष की ये अवस्था है। अब हर स्टेजेस के आगे आपको कई नाम देखने को मिलेंगे जो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। तो अर्ली चाइल्डहुड को हम क्या बोलेंगे, प्री स्कूल एज बोल देते हैं हम इसे, टॉय एज बोल देते हैं। इमिटेशन, इमिटेशन क्या होता है, अनुकरण करना, नकल करना। बच्चा आपको जो जो करोगे बिल्कुल सेम चीज़ें करेगा। आपने देखा होगा अगर, अगर आप स्माइल कर रहे हो तो छोटा बच्चा भी आपको देखकर स्माइल करता है। आपने अपने घर में भी देखा होगा ये चीज़। अब आगे की स्टेजेस में भी ये अनुकरण जारी रहता है, लेकिन अब तरीके बदल जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल आगे की स्टेजेस में अब वो बड़ा हो रहा है तो अब वो बोल कर भी आपकी नकल करेगा। अब जो जो बोल रहे हो वो सेम चीज़ें बोलने की कोशिश करेगा। तो ये क्या है, इमिटेशन ही है। तो इसके अलावा इसे हम बोल देते हैं pre gang age, animism. Animism क्या है, अब इसे हम हिंदी में बोलते हैं जीववाद।
कई बार बच्चा रोने लगता है तो आप उसे क्या बोलते हो कि अच्छा आपको धरती ने मारा, लो मैंने भी धरती को मार दिया। और फिर क्या होता है, आप देखते हैं कि बच्चा चुप हो जाता है। तो इसका मतलब इस स्टेज में बच्चा क्या सोचता है कि हर एक चीज़ में जीवन है। आपने धरती को मारा, इसका मतलब उसको भी दर्द हुआ है, वो बच्चा ये सोच रहा होता है उस वक्त। तो उसमें जीववाद की भावना होती है। इसके अलावा इस स्टेज को हम बोलते हैं chatter box age, play age, egocentric speech. अब अगली स्टेज आती है लेटर चाइल्डहुड, जो कि है छः से बारह साल की अवस्था। इसे हम बोल देते हैं early school age, playing with toys, concrete thinking. Concrete thinking क्या है? मान लो आपने बच्चे को ये कह दिया कि मान लो बेटा आपके पास आम है, तो आप उसे उस मान लो से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि अगर आप उसको आम दे दोगे तो तो उसे लगेगा हाँ ये चीज़ होती है आम। तो यहाँ पर उसे अनुभव चाहिए, एक ऐसी चीज़ जिसे वो छू सकता है, देख सकता है। तो यहाँ पर कौन सी थिंकिंग आएगी? कॉन्क्रीट आएगी। अब इसके अलावा हम इसको ट्रबलसम एज भी कहते हैं, झगड़ालू अवस्था भी कहते हैं, गैंग एज भी कहते हैं। और एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि अर्ली चाइल्डहुड को लेकर बनता है वो है कि लैंग्वेज, लैंग्वेज की दृष्टि से क्रिटिकल पीरियड कौन सा है, तो उसे हम बोलते हैं अर्ली चाइल्डहुड। यहाँ से डेफिनेटली एक क्वेश्चन बनता है। बात कर लेते हैं अगली स्टेज की जो कि है प्यूबर्टी। अब इस स्टेज में क्या होता है, इसमें बच्चे में हार्मोनल चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं, वो जेंडर अपीयरेंस शो करने लगता है। यहाँ पर गर्ल्स की जो आवाज़ है वो मधुर हो जाती है, जबकि बॉयज़ की आवाज़ थोड़ी भारी हो जाती है स्टेज पर। इसके अलावा वो हमेशा चिड़चिड़ापन रखते हैं, एनजाइटी रहती है उन्हें। इससे अगली जो स्टेज आती है वो है एडोलसेंस, किशोर अवस्था, जिससे काफ़ी क्वेश्चंस बनते। तेरह से उन्नीस साल की अवस्था है। और तनाव और तूफान की अवस्था, यहाँ से सीधी स्टेटमेंट ये आपको दे दी जाती है और पूछ लिया जाता है कि तनाव और तूफान की अवस्था कौन सी है, तो किशोर अवस्था है। और किसने बोला है? स्टेनली हॉल ने बोला है। आइडेंटिटी क्राइसिस की भी ये अवस्था है। इस समय वो अपनी पहचान बनाने में लगा रहता है, पहचान का संकट यहाँ पर रहता है। फेक ऑडियंस, इस टाइम पे बच्चे को लगता है कि सब उन्हें ही देख रहे हैं। मान लो आपने कल येलो ड्रेस पहन के आप कहीं गए थे, अगले दिन फिर आपको कहीं जाना है, आप सोच रहे हो नहीं मैं येलो ड्रेस तो नहीं पहनूंगा क्योंकि ये तो मैंने कल ही पहनी थी, लोगों ने मुझे देखा होगा। तो आप एक इमेजिनेशन कर लेते हो कि हाँ सबने आपको देखा या सब आपको देख रहे हैं। ये होती है fake audience. Ego identity problem. और ये एक ऐसी स्टेज है जहाँ पर कभी तो आपको ऐसा फील कराया जाता है कि आप बहुत बड़े हो गए हो, आप पर जिम्मेदारी आ गई, लेकिन वहीं पर अगले ही पल आपको ये भी एहसास करा दिया जाता है कि आपने ये क्यों किया, आप तो अभी बच्चे हो। तो यहाँ पर उसे समझ ही नहीं आता कि वो छोटा बच्चा है या बड़ा हो चुका है।
तो ना वो छोटा बच्चा रहता ना वो बड़ा हो पाता है। इसके अलावा अब बच्चा यहाँ पर एक्टिव मेंबर बन जाता है किसका? सोसाइटी का। और पीयर्स यहाँ पर सबसे बड़ा रोल निभाते हैं। पीयर्स होते हैं आपके संगी साथी। आप बात करते हैं कि फैक्टर्स क्या हैं जो कि इन्फ्लुएंस करते हैं ग्रोथ एंड development. ये इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों ही तरह के हो सकते हैं और पॉजिटिव भी हो सकते हैं और नेगेटिव भी हो सकते हैं। इंटरनल की बात कर लेते हैं। इंटरनल में आ जाते हैं आपके हेरेडिटरी, अनुवांशिकता से संबंधित फैक्टर्स। इसके अलावा आपकी इंटेलिजेंस, आपके इमोशंस, ये सब किसमें आएँगे? इंटरनल फैक्टर्स में आएँगे। एक्सटर्नल में क्या आ जाएँगे? नॉर्मल और अब नॉर्मल डिलीवरी या फिर the physical and mental health of mother during pregnancy, any damage और accident to the baby in the womb. तो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही तरह के ये इफ़ेक्ट्स छोड़ सकते हैं। अब एनवायरनमेंट से संबंधित कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं जो कि क्या-क्या हो सकते हैं कि आपके सांस्कृतिक और सामाजिक वातावरण आपका कैसा है, आपकी फैमिली केयर कैसी है, आपका नेबरहुड कैसा है, स्कूलिंग क्या कैसी रही है आपकी, इकोनॉमिक स्टेटस कैसा है आपका, कास्ट, रिलीजन, ये सारी चीज़ें इसमें आ जाती हैं। इसके अलावा आपको अवसर कितने मिल रहे हैं शिक्षा के, कैसे मिल रहे हैं, वो चीज़ें भी आपके एनवायरनमेंट में ही आ जाती है, जो कि एक एक्सटर्नल फैक्टर कहा जाएगा। अब टीचर का क्या रोल है बच्चे की ग्रोथ और development में? तो हाँ, टीचर का एक सबसे बड़ा योगदान होता है। अब एक टीचर हेरेडिटी में तो कोई चेंज नहीं कर सकता है क्योंकि वो चीज़ उसके हाथ में है नहीं, लेकिन एनवायरनमेंट वो बच्चे को ऐसा प्रोवाइड कर सकता है जिससे उसकी लर्निंग बेहतर होगी। वो एक, एक टर्म है कॉन्ड्यूसिव। कॉन्ड्यूसिव, इस टर्म को आपको पकड़ना है, ये एक पॉजिटिव टर्म है। हमें एक ऐसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड करना कॉन्ड्यूसिव, जहाँ पर बच्चा सीख सके, जहाँ पर बच्चे को इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड की जा रही हैं। और इसके अलावा टीचर और क्या कर सकता है बच्चे के लेवल के अकॉर्डिंग करिकुलम। अब अगले टॉपिक की बात करते हैं जो आपके सिलेबस में दिया हुआ है, वो है प्रिंसिपल्स ऑफ द development. सबसे पहला है प्रिंसिपल ऑफ कॉन्टिन्यूटी या चेंज। ये क्या कहता है कि आपका जो development है वो वॉम टू टॉम चलता है। आपका जो development है वो कभी भी रुकता नहीं है और जन्म से लेकर ये मृत्यु तक चलता ही रहता है, चलता ही रहता है। कुछ मेजर चेंजेस आते हैं जैसे कि size and proportions, acquisition of new mental, motor, behavioural skills.
दूसरा जो प्रिंसिपल है वो है principle of proceeding from general to specific. इसमें क्या होता है, आप बच्चे को कोई भी चीज़ पकड़ा रहे हो, फिर चाहे वो गिलास है, कटोरी है या कुछ और चीज़ है, वो क्या करेगा, वो दोनों हाथों से पकड़ेगा उसे, ठीक है। उसके बाद फिर वो हथेलियों का यूज़ करेगा, उसके बाद फिर वो उंगलियों का यूज़ करेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर क्या हुआ, जनरल की तरफ हो गया, जनरल से स्पेसिफिक की तरफ जाता है, सामान्य से किसकी ओर, विशिष्ट की ओर। अगला जो प्रिंसिपल है वो है इंडिविजुअल डिफरेंसेस का। अब यहाँ पर क्या, कुछ का जो विकास होता है ना वो जल्दी हो जाता है कुछ बच्चों का, तो कुछ का थोड़ा धीमी गति से होता है। तो यहाँ पर क्या है, कहने का मतलब है कि यहाँ पर हर बच्चा यूनिक है। अगला जो प्रिंसिपल है वो है प्रिंसिपल ऑफ यूनिफॉर्म पैटर्न या सीक्वेंस। तो विकास का एक निश्चित प्रतिरूप होता है, एक सीक्वेंस होता है। जैसे पहले बच्चे का सिर का विकास होता है, उसके बाद लोअर पोर्शन का। देन है प्रिंसिपल ऑफ डायरेक्शन। तो हाँ, विकास की डायरेक्शन होती है, दो डायरेक्शन की यहाँ पर बात की जाती है, जिससे सीधे सीधे क्वेश्चन भी बनते हैं। सेफलोकोडल, सेफलोकोडल शिरोपदोन्मुखी या मस्तकाधोन्मुखी। इसमें क्या होगा, ये जाता है टॉप टू बॉटम की तरफ। सबसे पहले क्या होगा, आपके सिर का विकास होगा, फिर आपके धड़ का विकास होगा, फिर आपके पैरों का विकास होगा। जबकि जो दूसरी डायरेक्शन है वो है प्रोक्सिमो डिस्टल। ये होता है सेंटर टू पेरीफेरी, यानी कि आपके केंद्रीय भागों से बाहर की तरफ होगा ये। फॉर एग्जाम्पल, जैसे पहले पेट विकसित हुआ, फिर हृदय विकसित हुआ, फिर बाद में कंधे और बाजू, सेंटर टू पेरीफेरी। अगला जो प्रिंसिपल है वो है प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन, एकीकरण का सिद्धांत। तो विकास क्या है, होल टू पार्ट्स जाता है और हमारे सारे जो बॉडी पार्ट्स हैं उन्हें हम कैसे करते हैं, इंटीग्रेट करते हैं। फॉर एग्जांपल साइकिल चलाने में भी आप ये चीज़ देख सकते हैं। अगला है प्रिंसिपल ऑफ इंटर रिलेशन। तो आपसे सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है विकास के आयामों के बारे में। इसके लिए एक ट्रिक है, वो है पी, ट्रिक है पी सी एस ई। तो सबसे पहले आप ऑप्शन में देखेंगे पी से फिजिकल है क्या, सी से कोग्निटिव है क्या, एस से सोशल है क्या और ई से इमोशनल है क्या। तो ये क्या है, ये आपके विकास के आयाम हैं और ये सारे ही जो चारों हैं ये आपस में इंटर रिलेट करते हैं। अगर आपका फिजिकल development ही अच्छे से नहीं हुआ तो जाहिर सी बात है ना तो आपका कोग्निटिव development अच्छे से होगा, सोशल पर भी असर पड़ेगा और इमोशनल पर भी असर पड़ेगा। अगला जो प्रिंसिपल है वो है principle of maturation and learning का। हमने पीछे जाना कि मैच्योरेशन और लर्निंग तो ऐसी चीज़ें हैं जो हमेशा कैसे चलती हैं, साथ साथ चलती हैं। अगर आप अभी मैच्योर ही नहीं हो तो आपका development कैसे होगा।
उसके बाद है principle of joint product of heredity and environment. तो यहाँ पर वुडवर्थ ने एक बात कही है कि development क्या है, ये एक प्रोडक्ट है। अगला जो प्रिंसिपल है वो है प्रिंसिपल ऑफ टोटल development. तो इसमें पीसीएस ही आ जाता है आपका, फिजिकल, कॉग्निटिव, सोशल और इमोशनल। अगला प्रिंसिपल है principle of spiral versus linear development. अब दोनों में से कौन सा बेटर है? स्पाइरल कौन सा होता है? ये होता है स्पाइरल। ये होता है आपका स्टार्टिंग पॉइंट और ये होता है आपका एंडिंग पॉइंट। इसमें क्या हो रहा है, आप वापस पीछे आ रहे हो यहाँ पर, तो यहाँ पर प्रीवियस नॉलेज कनेक्ट होती है आपकी। ये ज़्यादा बेटर होता है बजाय कि लीनियर के, क्योंकि उसमें आप एक गति से जा रहे हो। तो कौन सा विकास बेटर होता है? स्पाइरल वाला। अगले प्रिंसिपल की अगर बात करें तो वो है principle of significance of early development. हमने अर्ली चाइल्डहुड के बारे में ये जाना था कि लैंग्वेज की दृष्टि से बहुत ही संवेदनशील यानी कि क्रिटिकल पीरियड है वो। तो अर्ली development जो आपका होता है वो आपकी बाकी सारी स्टेजेस पर असर छोड़ता है, तो ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट माना जाता है विकास की दृष्टि से। अगला जो प्रिंसिपल है वो है प्रिंसिपल ऑफ रिग्रेशन। रिग्रेशन यानी प्रतिगमन। इसमें आपको एक पॉइंट ध्यान रखना है, वो है अपोजिट। इसमें बच्चे जो होंगे वो अपने माता-पिता के गुणों से अपोजिट हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हो सकता है पेरेंट्स बहुत इंटेलिजेंट हैं लेकिन बच्चा उतना इंटेलिजेंट नहीं है। यही चीज़ हाइट में, कलर में भी आप देख पाएंगे, अपोजिट। Then है प्रिंसिपल ऑफ प्रेडिक्टेबल। विकास के आप कुछ हद तक, कंप्लीटली नहीं, कुछ हद तक आप भविष्यवाणी कर सकते हैं, प्रेडिक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपने बच्चे को देखा, उसकी रुचि को देखा, तो आप एक अंदाज़ा लगा लेते कि हाँ आगे जाके ये बच्चा इस फील्ड में जाएगा या ये काम करेगा। उसके बाद है the order of development depends on sex motive, कामवृत्ति पर आधारित होता है। इसमें स्टेजेस बताई गई हैं। सबसे पहली है स्वप्रेम अवस्था, नार्किस्टिक। इस अवस्था में क्या होता है, बच्चा अपने आप से प्रेम करता है। इसकी भी दो स्टेजेस बताई गई हैं, ओरल और एनल। उसके बाद है ओडिपस कॉम्प्लेक्स, यहाँ से क्वेश्चन भी बनता है। एक इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स भी होता है, इलेक्ट्रा। इसमें बच्चे काफ़ी कंफ्यूज होते हैं, ओडिपस किस में होता है, इलेक्ट्रा कौन से में होता है। तो इसके लिए एक ट्रिक है, बॉयज़ में क्या आता है, बी के बाद ओ आता है, ओडिपस में क्या आता है, स्टार्टिंग में ओ आता है। तो ओडिपस किस में होगा, बॉयज़ में होगा। अब इसमें होता क्या है कि जो बॉयज़ हैं वो माता के प्रति प्रेम करते हैं ओडिपस कॉम्प्लेक्स में, और जो इलेक्ट्रा होता है ये गर्ल्स में होता है, गर्ल्स पिता के प्रति प्रेम करती हैं। इसके अलावा होमोसेक्सुअल, अपने ही जेंडर के साथियों के साथ रहना बच्चे पसंद करते हैं, और हेटेरोसेक्सुअल, अपोजिट जेंडर।
उसके बाद है विकास की चरम सीमा का सिद्धांत। तो विकास की गति भले ही हर एक में भिन्न होती है, लेकिन बच्चा अपने विकास की एक चरम सीमा तक, लास्ट तक पहुँच ही जाता है। अगला जो प्रिंसिपल है वो है प्रत्येक बालक विकास की प्रत्येक अवस्था से गुजरता है। फॉर एग्जाम्पल स्टेजेस का क्रम क्रम क्या है? सबसे पहले शैशव अवस्था आएगी, फिर बाल्यावस्था आएगी, उत्तर बाल्यावस्था आएगी, फिर आएगी किशोर अवस्था। अब ये तो नहीं है ना कि बच्चा शैशव अवस्था से सीधा किशोर अवस्था में पहुंच गया, तो ये पॉसिबल नहीं है। अगली, अगला जो प्रिंसिपल है वो प्रत्येक विकास अवस्था की अपनी विशिष्टताएं होती हैं, हर एक की अपनी स्पेशलिटीज़ होती हैं। जैसे शैशव अवस्था किसकी दृष्टि से उपयोगी है? शारीरिक विकास, फिजिकल development. ऐसे ही हर एक स्टेज की अपनी अपनी स्पेशलिटी होती है। अगला जो प्रिंसिपल है, विभिन्न अंगों के विकास की गति भिन्न होती है। फॉर एग्जाम्पल मस्तिष्क का विकास तो हो जाता है आठ वर्ष तक, लेकिन बुद्धि का विकास होता है सोलह वर्ष तक। इसी तरह हृदय, पाचन संरक्षण और जो हाथ पैरों का विकास होता है वो किशोर अवस्था तक हो पाता है। तो हर एक जो बॉडी पार्ट्स होते हैं उनके विकास की जो गति होती है वो अलग-अलग होती है। अब आपके सिलेबस में जो तीसरा टॉपिक दिया गया है वो है influence of heredity and environment. तो सबसे पहले जानते हैं कि हेरेडिटी क्या है। हेरेडिटी होती है आपने अपने माता-पिता से जो भी गुण प्राप्त किए हैं वो होती है हेरेडिटी। इसमें आपके बालों का रंग, आपकी आंखों का रंग, ये सब शामिल होते हैं। और क्रोमोसोम्स आपसे पूछता है, टोटल क्रोमोसोम्स आपसे पूछ सकता है, तो आप कितने बताएंगे? 46। अगर अलग-अलग पूछे, पेयर पूछे, तो आप बताएंगे 23 पेयर्स होते हैं। एक जो तेईसवां गुणसूत्र होता है वो निर्धारित करता है कि बॉय होगा या गर्ल होगी, जिसे हम सेक्स क्रोमोसोम कहते हैं। अगली टर्म है एनवायरनमेंट। अब एनवायरनमेंट क्या है? वो सब कुछ जो आपकी हेरेडिटी में नहीं आता है, आपके आसपास जो कुछ भी है, फिजिकल है, सोशल है, मोरल है, पॉलिटिकल है, कल्चरल है, इमो-, इमोशनल है, इकोनॉमिकल है, वो सब क्या है? एनवायरनमेंट है आपका। अब identical and fraternal twins. Identical और फ्रेटर्नल में आपको बस इतना पता होना चाहिए कि आइडेंटिकल में जो दो बच्चे होंगे, जो दो जुड़वा होंगे, वो बिल्कुल एक जैसे दिखते होंगे, जबकि जो फ्रेटर्न, फ्रेटर्नल है उसमें कुछ भिन्नता पाई जाती है। अब बात करते हैं नेचर वर्सेस नर्चर की। इसमें भी आपको बस एक बात ध्यान रखनी कि नेचर किससे रिलेटेड है, हेरेडिटी से रिलेटेड है, जबकि जो नर्चर है वो आपके एनवायरनमेंट से रिलेटेड है। और वुडवर्थ ने क्या बोला है कि development क्या है, हेरेडिटी और एनवायरनमेंट का प्रोडक्ट है। तो आपको ये इक्वेशन ध्यान रखनी है, D is equal to H into E, क्योंकि कई बार क्वेश्चन में आपको स्टेटमेंट दे दी जाती है, बोल दिया जाता है कि योगफल है, गुणनफल है, तो योगफल और गुणनफल के बीच में आपको किसको टिक करना है, प्रोडक्ट है, गुणनफल है। अब बात करते हैं significance of heredity and environment.
तो हेरेडिटी क्या है? एक बायोलॉजिकल टर्म है, जबकि बिहेवियर में मॉडिफिकेशन को हम एनवायरनमेंट में लेकर आते हैं। इसी से रिलेटेड जी मेंडल ने हेरेडिटी के दो लॉज दिए हैं। कौन कौन से नियम इन्होंने दिए हैं? सबसे पहला है law of segregation and dominance. कोई एक ऐसा जीन हो जाता है या कोई ऐसी विशेषता हो जाती है जो प्रभावी नहीं है, डोमिनेंट में नहीं है। मान लो आपकी जनरेशन में नहीं है, पर आगे जाके वो किसी जनरेशन में प्रभाव में आ गई, दिखने लग गई, तो वो किसमें आ गई? डोमिनेंट में आ गई, प्रभाव में आ गई। तो इसी को हम बोलते हैं law of segregation and dominance. अगला है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। एक ऐसा जीन या एक ऐसी विशेषता जो बाकी सभी विशेषताओं को प्रभावित नहीं करता, तो यहाँ पर इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट का रूल लागू हो जाता है। जैसे आपके घर में सब लंबे हैं, लेकिन ज़रूरी तो नहीं है ना कि सबकी हाइट सेम भी हो। हाँ, आप ये कह सकते हैं कि मेरे घर में सभी लंबे हैं, कोई छोटा नहीं है। अब एजुकेशनल इम्प्लीकेशंस क्या निकल के आती है? एक टीचर को दोनों फैक्टर्स की जानकारी होनी चाहिए। वो विभिन्न विषयों के अधिगम के वैयक्तिक भिन्नताओं की पहचान कर पाएगा इससे। अब टीचर को क्या करना है? बच्चे को मोटिवेट करना है, इक्वली ट्रीट करना है सभी को। ये कुछ ऐसे कीवर्ड्स होते हैं जहाँ से आपका आंसर निकल के आ जाता है। और कुछ नेगेटिव वर्ड्स होते हैं जैसे कि सेग्रीगेट, आपको बच्चे को अलग थलग नहीं करना है। तो ये ऐसी टर्म्स है जहाँ से आप ऑप्शन को वहीं की वहीं हटा सकते हैं कि आंसर नहीं हो सकता है। तो आप क्या करेंगे? बच्चे को मोटिवेट करेंगे, उसको इक्वली ट्रीट करेंगे। अब cdp में अगला जो आपका टॉपिक दिया गया है वो है सोशलाइजेशन प्रोसेस। क्या है सोशलाइजेशन? तो सोशलाइजेशन भी एक ऐसी प्रक्रिया है जो आप कहीं पर भी चले जाओ होगा ही होगा, और ये भी आपका जीवन से लेकर मृत्यु तक जारी रहता है। पर सोशलाइजेशन है क्या? आप समाज के नियमों को कैसे अडाप्ट कर रहे हैं, कैसे उनके साथ खुद को आप समायोजित कर पा रहे हैं, वही समाजीकरण है। अब इसके फीचर्स क्या हैं? तो इससे क्या होगा, डिसिप्लिन बना रहता है। इसके अलावा मानव का जो बिहेवियर है उसको आप कंट्रोल कर पाते हैं, उसमें हेल्प मिल जाती है। निरंतर प्रक्रियाएँ हमेशा चलती ही रहती है। और दो तरीके से होता है, एक होता है फॉर्मल, एक होता है इनफॉर्मल। फॉर्मल कैसा होगा? आपके घर पे आप नॉर्मल बोलचाल की भाषा में भी आपका समाजीकरण चलता रहता है। और जो इनफॉर्मल होगा वो कहाँ पर होगा? वो आपका स्कूल जैसी संस्थाओं में होता है। अब है टाइप्स ऑफ सोशलाइजेशन। दो टाइप होते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी इम्पोर्टेंट होता है, और रीसोशलाइजेशन एक टर्म है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। किसी नई संस्था जहाँ पर भी आप हैं, जब आप उसके रूल्स और रेगुलेशंस को अडाप्ट कर लेते हैं, उसके अकॉर्डिंग ढल जाते हैं, तो ये रीसोशलाइजेशन होता है। अगर आपकी डेली लाइफ से एग्जांपल ले तो किसी लड़की की जब नई मैरिज होती है तो वो एक नए घर में जाती है, वहाँ पर उसके लिए सारे रूल्स रेगुलेशन कैसे होते हैं, नए होते हैं, वो उनको अडाप्ट करती है, उनके अकॉर्डिंग काम करती है। तो यहाँ पर उसका क्या हो गया, पुनः समाजीकरण हो गया, रीसोशलाइजेशन हो गया। एजेंट्स क्या है अब सोशलाइजेशन के, यहाँ से भी एक क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो इसमें बस आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, प्राइमरी में क्या आएगा, पी से प्राइमरी और प से परिवार। प्राइमरी में परिवार आएगा ही आएगा, और एस से सेकेंडरी और स से स्कूल, तो सेकेंडरी में स्कूल आएगा ही आएगा। इसके अलावा स्कूल के अलावा और क्या क्या आ जाएगा सेकेंडरी में, पीयर ग्रुप्स आ जाएंगे, रिलीजन आ जाएगा, इकोनॉमिक स्टेटस आ जाएगा, लीगल सिस्टम्स आ जाएंगे, लैंग्वेज आ जाएगी, मीडिया आ जाएगी। आपसे पूछ सकता है पैसिव एजेंसी क्या है सोशलाइजेशन की, तो पब्लिक लाइब्रेरी है। अब development की बात करें तो इसी से रिलेटेड तीन थ्योरीज हैं जो आपको पता होनी चाहिए, जिसमें सबसे पहले आती है ब्रोनफिन ब्रेनर्स की इकोलॉजिकल सिस्टम की थ्योरी। इस थ्योरी में इन्होंने किस चीज़ को एनालाइज किया है कि कैसे एक व्यक्ति का वातावरण उस व्यक्ति के और उस व्यक्ति का जो विकास है उसको प्रभावित करता है उसकी पूरी लाइफ के दौरान। तो ये थ्योरी हमें बताती है कि जो चेंजेस होते हैं, क्या चेंजेस होते हैं और कैसे एक व्यक्ति अपने वातावरण के साथ इंटरेक्ट करता है। तो इसमें सबसे पहली जो स्टेज है, इन स्टेजेस को आप याद रखेंगे M M E M C से। सेंटर में बच्चा होता है, उसके बाद ये स्टेजेस आनी शुरू हो जाती हैं इस तरीके से। ये चाइल्ड है, अब यहाँ पर क्या आ गया, आपकी पहली स्टेज आ गई है माइक्रो, माइक्रो सिस्टम। अब ये क्या होता है, ये आपका इमीडिएट एनवायरनमेंट होता है। सबसे सीधे रिलेशन में आप किसके साथ होते हैं, आपके पेरेंट्स होते हैं, आपके सिबलिंग्स होते हैं। तो अगर इनके साथ आपके पॉजिटिव रिलेशन है अगर, तो आपका विकास बेहतर रहता है। इनका बच्चे के साथ कैसा इंटरेक्शन है उससे भी विकास पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है। अब अगली जो स्टेज है वो है मीजो सिस्टम। बच्चे के इमीडिएट रिलेशनशिप्स का इंटरेक्शन, ये जो इंटरेक्शन है इसी को हम बोलते हैं मीजो सिस्टम। अब वो किसके साथ होगा, तो बच्चे का इमीडिएट एनवायरनमेंट में कौन आ रहे थे, पेरेंट्स आ रहे थे, सिबलिंग्स आ रहे थे। तो पेरेंट्स अब किसके साथ इंटरेक्शन करेंगे, स्कूल के साथ करेंगे बच्चे के बारे में जानने के लिए, पीयर्स के साथ करेंगे। तो ये किसमें, तो ये चीज़ें किसमें आई, अब मीजो सिस्टम में आई। अगली स्टेज जो इन्होंने बताई है वो है एक्सो सिस्टम।
एक्सो सिस्टम होता है एक इनडायरेक्ट रिलेशन, जिनका सीधा आपसे कोई रिलेशन नहीं होता है। इसमें कौन कौन आ जाते हैं? आपके पेरेंट्स के वर्क प्लेस पर जो लोग हैं, आपके दूर के रिश्तेदार, आपका नेबरहुड, आपके स्कूल बोर्ड्स, मास मीडिया। अगली स्टेज है मैक्रो सिस्टम। अब ये किस बारे में बात करती है? स्टेज होती है कि कैसे एक इंडिविजुअल अपने कल्चर में रहता है। आपके सामाजिक सांस्कृतिक मूल्य वो सब किसमें आ जाएंगे? मैक्रो सिस्टम में आ जाएंगे। क्रोनो सिस्टम, इसमें कुछ लंबे टाइम पीरियड के चेंजेस आते हैं। पूरी लाइफ के थ्रू आउट जो भी चेंजेस हैं वो इसमें आ जाते हैं। फॉर एग्जांपल, बचपन में कोई हादसा हो गया तो उसका बच्चे की पूरी लाइफ पर असर पड़ता है, तो दीर्घकालिक प्रभाव छोड़ते हैं ये। ये इससे, ये टाइम से भी संबंधित है, मतलब आपके टाइम पर आपको क्या टेक्नोलॉजी मिली, क्या क्या इन्वेंशंस हुए, वो सब आपके development पर ही असर डालती हैं। तो यहाँ पर आपका एनवायरनमेंट एक अहम योगदान देता है। इस तरीके से आप फिगर बना के रख सकते हैं। माइक्रो सिस्टम किससे रिलेटेड है? इमीडिएट एनवायरनमेंट से। मीजो सिस्टम कनेक्शन से, यानी कि जो इंटरेक्शन हुए, और एक्सो सिस्टम आपके इनडायरेक्ट एनवायरनमेंट से रिलेटेड है। मैक्रो सिस्टम आपके जो भी सांस्कृतिक सामाजिक मूल्य हैं उनसे रिलेटेड है। क्रोनो सिस्टम चेंजेस जो आते हैं ओवर टाइम वो आप पर, आपके जीवन पर जो असर छोड़ते हैं उनसे रिलेटेड है। अगली थ्योरी की बात कर लेते हैं, वो है लुकिंग ग्लास सेल्फ थ्योरी। अब इस थ्योरी में क्या बोला गया है कि आप खुद को दूसरों की नज़रों में कैसे देखते हैं, उसको लेकर ये थ्योरी है। इस बात से आपकी पहचान विकसित होनी शुरू हो जाती है। समाज यहाँ पर एक मिरर की तरह काम करता है आपके लिए, इसीलिए इसको क्या कहा गया? लुकिंग ग्लास सेल्फ थ्योरी कहा गया इसको। अब हमारा जो सेल्फ होता है ना, वो तीन एस्पेक्ट से क्रिएट होता है या उन पर डिपेंड होता है। सबसे पहले की अगर हम बात करें तो वो है, हम कोशिश करते हैं कि हम किस तरह बेहतर दिखेंगे सामने वाले को। दूसरा है कि फिर उसके बाद हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि अब लोग हमारे बारे में सोचते क्या, हम दिखते कैसे, वो थी पहली चीज़। अब दूसरी चीज़ सोच पर जाकर चल, सोच पर जाते कि अब वो हमारे बारे में क्या सोच रहे हैं सामने वाले। तीसरी चीज़ है फिर हम खुद को बदलते हैं। अब हमने सबसे पहले प्रेजेंट किया, फिर उनकी सोच को देखा कि वो क्या सोच रहे हैं, अब उसी के अकॉर्डिंग हम खुद को मॉडिफाई कर रहे हैं, अपना सेल्फ विकसित कर रहे हैं, हमने खुद में चेंजेस लाए इसी बेसिस पर। किसके बेसिस पर? कि सोसाइटी हमारे बारे में कैसा सोचती है।
तो पहली बारी में हम क्या इमेजिन करते हैं कि दूसरों के सामने हमें कैसा लगना है, कैसे प्रेजेंट करना है खुद को। और दूसरी बारी में हम क्या देखते हैं कि दूसरों का जजमेंट क्या है हमें लेकर। तीसरी बारी में हम फिर खुद को ही बदल देते हैं, खुद को ही मॉडिफाई कर देते हैं, जिससे हमारा एक अलग ही सेल्फ डेवलप हो जाता है किसी के जजमेंट के बेसिस पर। कंक्लूज़न क्या निकल के आता है कि जो हमारी पहचान है, हमारी जो आइडेंटिटी है, वो लगातार एक ऐसा रिलेशनशिप है जहाँ पर हम सोसाइटी से इंटरेक्ट करते हैं, उनके सामने हम प्रेजेंट करते हैं, उनके जजमेंट के बारे में सोचते हैं, फिर अपना मॉडिफिकेशन कर लेते हैं, खुद के परसेप्शन को उनकी नज़रों में देखते हैं, फिर हम उनको इंटरप्रेट कर लेते हैं और खुद की एक आइडेंटिटी क्रिएट कर लेते हैं। अगली जो थ्योरी है वो है I and me theory. G H Mead ने दी, एक अमेरिकन सोशियोलॉजिस्ट थे ये। अब मी के बारे में इन्होंने क्या बात की, मी यहाँ पर सोशलाइजेशन प्रोसेस से रिलेटेड है, उसके बाद बना हुआ एक एस्पेक्ट है ये। और आई क्या है, आई है एक एक्टिव एस्पेक्ट जो एज ए पर्सन खुद को देखता है। अब इन्होंने क्या कहा कि जैसे ही आप सोसाइटी और एनवायरनमेंट के साथ इंटरेक्ट करेंगे वैसे ही आपका सेल्फ डेवलप होना शुरू हो जाएगा, कंस्ट्रक्ट होना शुरू हो जाएगा। और इन्होंने सेल्फ को बायोलॉजिकल नहीं बोला है, क्या बोला है, एनवायरनमेंट से रिलेटेड बोला है। मी क्या है, दूसरों के एटीट्यूड को आप कैसे अडाप्ट कर रहे हैं, और आई क्या है, ऐसे आइडियाज़, ऐसी अंडरस्टैंडिंग, एटीट्यूड जो हमें दूसरे को प्रेजेंट करना है या हम दूसरे को प्रेजेंट करते हैं। मी व्यक्ति का सोशलाइज्ड एस्पेक्ट होता है, ये टर्म आपको ध्यान में रखने, मी के लिए सोशलाइज्ड एस्पेक्ट, और ये रिप्रेजेंट करता है सोसाइटी से जो आपने अडाप्ट किए हुए हैं व्यवहार, अभिरुचियाँ, एक्सपेक्टेशंस, वो सब। अगर आई की बात करें तो इसे सेल्फ के फेज़ में प्रेजेंट किया गया है और प्रेजेंट और फ्यूचर से इसको जोड़ा जाता है। I represent करता है कि कैसे एक इंडिविजुअल की जो आइडेंटिटी होती है वो उसके रिस्पॉन्सेज पर बेस होती है मी के प्रति। स्टेजेस क्या हैं अब सेल्फ development की। सेल्फ की थ्योरी के बारे में बात करें तो सेल्फ development की स्टेजेस आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहले प्रिपेरेटरी स्टेज, प्ले स्टेज और गेम स्टेज। ज़ीरो से दो साल की अवस्था है, ये दो से छः साल की अवस्था और ये सेवन अप। पहली स्टेज में क्या होगा कि बच्चे अपने बड़ों की या जो भी उसके आसपास होता है उनकी नकल करते हैं, इमिटेशन की बात यहाँ पर आ जाती है। दूसरी में अब बच्चा अपने आसपास के लोगों के रोल प्ले करने लग जाता है, फॉर एग्जाम्पल माँ, भाई, इनका रोल निभाने लग जाता है। और तीसरे में आप मल्टीपल रोल्स को उदाहरण कर लेते हैं, किसी एक को नहीं, मल्टीपल रोल्स को।
सिंबॉलिक इंटरेक्शन, नाम से ही पता चल रहा है, सिंबल्स, सिंबल्स के साथ इंटरेक्ट करना, words, definitions, roles, gestures, rituals etcetera, ये सब इसमें आ जाते हैं। फॉर्म्स क्या है सिंबॉलिक इंटरेक्शन की? तो लैंग्वेज, प्ले और गेम। अब यहाँ से कंक्लूजन क्या निकल के आ रहा है कि आपकी जो मी है वो एक सोशलाइज्ड एस्पेक्ट है और जो आई है वो एक इंडिविजुअल ऑटोनॉमी है, और ये दोनों ही किसी की पहचान बनाने के लिए, किसी की आइडेंटिटी या उसके सेल्फ को डेवलप करने के लिए ज़रूरी है। तो आज की वीडियो में हमने चार पॉइंट्स को कवर कर लिया है और आपको आगे चार marathon और मिलेंगी जिससे आपका cdp का सिलेबस ख़त्म हो जाएगा। और इसके अलावा आपको क्या करना है, आपकी Strategy क्या रहनी चाहिए, आपको प्रैक्टिस करनी है ढेर सारी। और इसके लिए अगर आप क्वेश्चंस चाहते हैं तो वो मैं आपको किसी बुक से सेंड कर दूंगी, तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं जिसका लिंक मैंने अबाउट सेक्शन में दिया हुआ है। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है, कंटेंट पसंद आया है और ऐसे ही आप notes और चाहते हैं तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। और इसी के साथ आज की वीडियो को करते हैं समाप्त और मिलते हैं सेकेंड marathon में। Thank you.